दोस्तों, इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे प्रारंभिक वैदिक काल और उत्तर वैदिक काल के बीच में क्या अंतर था। दोस्तों, प्राचीन भारतीय इतिहास में सिन्धुघाटी सभ्यता के बाद वैदिक सभ्यता का स्थान आता है। ये भारत की प्रथम सभ्यता है जिसके लिखित साक्ष्य मिले हैं। सिन्धुघाटी के लिखित साक्ष्यों को अब तक पढ़ा नहीं जा सका है। वैदिक काल की अवधि 1500 ईसा पूर्व से 600 बीसी मानी जाती है। सामाजिक, राजनीतिक, आर्थिक भिन्नता के आधार पर अध्ययन की सुविधा के लिए वैदिक काल को दो भागों में बांटा गया है, पूर्व वैदिक और उत्तर वैदिक। पूर्व वैदिक का काल 1500 से 1000 ईसा पूर्व और उत्तर वैदिक का काल 1000 से 600 बीसी माना जाता है। आइए कुछ प्रमुख बिंदुओं के आधार पर वैदिक और उत्तर वैदिक सभ्यता के बीच भिन्नता को समझने का प्रयास करते हैं। यदि आप प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं और विशेषज्ञ मार्गदर्शन की तलाश कर रहे हैं। दोस्तों, पूर्व या प्रारंभिक वैदिक काल के कुछ अंतर है। पूर्व या प्रारंभिक वैदिक काल में धर्म और धर्म से जुड़ी क्रियाएं मानव जीवन के लिए सबसे अधिक महत्व रखते थे। प्रारंभिक वैदिक काल के धर्म और दर्शन में आडंबर और भौतिक क्रियाएं नहीं होती थीं। उत्तर वैदिक काल में धर्म का मूल स्वरूप तो पूर्व वैदिक काल जैसा ही था, परंतु धार्मिक कर्मकांड बहुत अधिक बढ़ गए थे। वैदिक काल के धर्म की विशेषताओं को संक्षिप्त रूप से निम्नलिखित संदर्भों में जान सकते हैं। दोस्तों, वैदिक काल के आर्य लोग एक परम ईश्वर की सत्ता में विश्वास करते थे। इसे वे ब्रह्म या आदि पुरुष कहते थे। उनकी ऐसी इनकी धारणा थी कि इस ईश्वर से ही सभी कुछ उत्पन्न और संचालित है। इस ईश्वर के साथ साथ इनके धर्म में बहुदेववाद का दर्शन भी महत्व रखता था। दोस्तों, वैदिक काल का मानव अनेक देवी देवताओं के अस्तित्व में विश्वास रखता था। ऋग्वेद में मुख्य रूप से 33 करोड़ देवी देवताओं का उल्लेख है। इनकी कृपा मनुष्य समाज पर बनी रहे, इसलिए ये सभी देवी देवता विशेष मान्यताओं के साथ पूजे जाते थे। वैदिक देवताओं में सबसे प्रमुख स्थान इंद्र, रुद्र, वरुण, अग्नि, सूर्य आदि देवों तथा प्रमुख देवियां पार्वती, सरस्वती, पृथ्वी आदि थी। विष्णु देवता का उद्भव उत्तर वैदिक काल में हुआ था। वैदिक आर्यों का ऐसा दृढ़ विश्वास था कि देवी देवताओं के प्रसन्न रहने पर ही सुख, आनंद, समृद्धि और शांति मिल सकती है, क्योंकि देवता मनुष्यों के शुभचिंतक, दयावान तथा हितैषी होते हैं तथा इनके कुपित होने पर विनाशकारी संकट आते हैं। इसके लिए आर्य लोग देवताओं को प्रसन्न करने के लिए यज्ञादि कर उनकी स्तुति करते थे। उस काल में बलि प्रथा का प्रचलन भी जोरों पर था। परिवार पितृसत्तात्मक होता था। जब पिता वृद्ध हो जाता था तब पुत्र परिवार का कार्यभार संभालता था। पिता की मृत्यु के उपरांत पुत्र उसकी सारी संपत्ति का मालिक होता था। परिवार के सभी सदस्य परिवार के मुखिया के नियंत्रण में तथा पुत्रियां पिता के संरक्षण में रहती थी। पिता की मृत्यु के बाद उनकी देखभाल भाई करते थे। परिवार संयुक्त हुआ करते थे। विवाह एक पवित्र बंधन माना जाता था। बहु विवाह वर्जित था, परंतु राजवंशों एवं उच्च वर्गों में बहु विवाह का प्रचलन था। बाल विवाह नहीं होते थे। लड़कियों को अपनी पसंद के व्यक्ति से विवाह करने की छूट थी। पति घर का स्वामी और पत्नी सहधर्मिणी मानी जाती थी। दहेज की प्रथा का अस्तित्व नहीं था। समाज में स्त्री का स्थान सम्माननीय था। उन्हें पूर्ण स्वतंत्रता थी। पर्दे की प्रथा नहीं थी। स्त्रियां गृहस्वामिनी मानी जाती थी और अपने पति के साथ धार्मिक कृत्यों में हिस्सा लेती थी।
स्त्रियां शिक्षा प्राप्त करती थीं। कुछ स्त्रियों ने तो वेद की ऋचाओं की भी रचना की। विदुषी स्त्रियों में अपाला, घोषा, लोपामुद्रा एवं विश्वावरा के नाम उल्लेखनीय हैं। दोस्तों, उत्तर वैदिक काल वह काल जिसने ऋग्वैदिक काल का अनुसरण किया उत्तर वैदिक काल के नाम से जाना जाता है। वैदिक लेखों में समुद्र व समुद्री यात्राओं का उल्लेख मिलता है जो दर्शाता है कि समुद्री व्यापार आर्यों के द्वारा शुरू किया गया था। तब धन उधार देना भी एक व्यापार था। आर्य लोग सिक्कों का प्रयोग नहीं करते थे, पर सोने की मुद्राओं के लिए विशेष सोने के वजनों का प्रयोग किया जाता था। सतमाना, निष्का, कौशाम्बी, काशी, विदेहा आदि प्रसिद्ध व्यापारिक केंद्र थे। जमीन पर बैलगाड़ी का प्रयोग सामान ले जाने के लिए किया जाता था, जबकि विदेशी सामान के लिए नावों और समुद्री जहाजों का प्रयोग किया जाता था। चांदी का इस्तेमाल वृहद स्तर पर होता था और उससे आभूषण बनाए जाते थे। दोस्तों, समाज चार वर्णों में विभाजित था: ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र। प्रत्येक वर्ण का अपना कार्य निर्धारित था जिसे वे पूरे रीति रिवाज के साथ करते थे। दोस्तों, समाज पितृसत्तात्मक था। चल अचल संपत्ति पिता से बेटे को चली जाती थी। औरतों को ज्यादातर निचला स्थान दिया जाता था। एक ही गोत्र के या एक ही पूर्वजों के लोग आपस में विवाह नहीं कर सकते थे। सबसे महत्वपूर्ण उत्तर वैदिक ईश्वर इंद्र और अग्नि की महत्वता कुछ कम और इनके स्थान पर प्रजापति, विधाता आदि की पूजा होने लगी थी। रुद्र पशुओं के देवता और विष्णु मनुष्य के पालक और रक्षक माने जाते थे। यज्ञ या हवन करना लोगों के मुख्य धार्मिक कार्य होते थे। रोजाना के यज्ञ साधारण होते थे और परिवारों के बीच में ही होते थे। रोज के यज्ञों के अलावा वे त्योहार के दिनों में खास यज्ञ किया करते थे। इन मौकों पर जानवरों की बलि दी जा।